नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है, मेरे साथ अंशुमान जी हैं। ये है इस हफ्ते का पहला kharcha paani. अंशुमान जी कैसे हैं, क्या हाल चाल है?
आ, मैं ठीक हूँ सिद्धांत, प्रवास पे यात्रा में हूँ और यहाँ से हम कहीं बाहर यात्रा पे से kharcha paani का ये इस सप्ताह का पहला एपिसोड शूट कर रहे हैं और इस दुविधा में है कि क्या-क्या चीजें, क्या-क्या चीजें हम लोग डिस्कस करें और क्या ना करें।
जी। और हाँ, मतलब बिहाइंड द सीन छोटा सा दिया जाए तो फोन पे पंद्रह मिनट की बातचीत हुई है, क्या क्या छोड़ा जाए, क्या क्या लिया जाए, क्योंकि इतनी सारी चीजें इकट्ठा हो जाएगी फिर लगा के इसको आग, आगे वाले एपिसोड में रखेंगे, एपिसोड की लेंथ बहुत लंबी हो जाएगी।
हाँ।
तो बहुत रोचक चीजें हैं आज के एपिसोड। आरबीआई ने अपने आरबीआई ने बैंकों से कहा है कि अपने लोगों को स्पेशल Surprise लीव पर भेजिए, एकदम उनको सरप्राइज दीजिए कि भाई तुमको छुट्टी पे जाना है। उस पर बातचीत करेंगे। Cairn Energy, इसका हमने कई बार जिक्र किया है इस शो में, और बीते दिनों पिछले हफ्ते भी हमने एक एपिसोड किया था जो एसेट फ्रीजिंग का एपिसोड था, तो उस पर एक बड़ा अपडेट आया है इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से, तो उस पर बातचीत करेंगे। कोल माइंस, जो उनकी कोयला खदान है, उनके प्राइवेटाइजेशन पर एक थोड़ा अपडेट है, उस पर बातचीत करेंगे। और खरीफ की फसल और monsoon में देरी, ये चीजें कृषि को कहाँ लेकर जाती हैं, इस पर थोड़ी बातचीत है। तो पहली खबर, आरबीआई का Surprise leave. Anshuman ji, RBI ने सर्कुलर जारी किया है, बैंकों से कहा है employees working in sensitive positions और एरिया ऑफ ऑपरेशन और sensitive एरिया ऑफ ऑपरेशन, उसके लिए बैंकों से कहा है कि उनको मैंडेटरी लीव दिया जाए दस दिन का, जो दस दिन से दस दिन से कम का ना हो और वो एक सिंगल स्प्री में हो। मतलब आप कोई भी बैंक किसी एम्प्लॉय को दस दिन की या बारह दिन की या पंद्रह दिन की एक सिंगल छुट्टी पे भेज सकता है। अब यहां पर कैच जो है वो बड़ा मजेदार है। तेईस अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को जो सर्कुलर आया था आरबीआई का, उसमें भी इसी मैंडेटरी लीव का प्रावधान उसने दिया था, लेकिन इस बार वाले ऑर्डर में आरबीआई ने एलिमेंट ऑफ सरप्राइज जोड़ दिया है। उसने कहा है कि बैंक जब अपने कर्मचारियों को ये छुट्टी देने वाले होंगे तो उस समय बैंकों को बताना नहीं है कि तुमको छुट्टी दी जा रही है। जैसे कि आज बुलाया गया आपको केबिन में, भाई तुम कल आज से दस दिन की लीव पर रहोगे या पंद्रह दिन की लीव पर चले जाओ। ये वैसा होने वाला है, कर्मचारी को एकदम औचक तरीके से भेज दिया जाए। वो वर्क फ्रॉम होम वाला डिजिटली वाला हिसाब किताब नहीं होगा कि बाहर हैं तब भी साहब लैपटॉप लगा के एक्सेस कर लिए रिमोटली ऑफिस का सर्वर पे काम धाम कर रहे हैं, पेपर भेज दिए, पेपर ऑफिस चले आए टहलते घूमते ना, बाहर तो बाहर केवल ईमेल के अलावा और कुछ भी नहीं देख सकते।
क्यों किया आरबीआई ने ऐसा अंशुमान जी? क्या रीजन हो सकता है और क्या किस सुधार की आशा की जा रही है ऐसे एक कदम से?
सिद्धांत, ये बैंकों में फ्रॉड रोकने के लिए, बैंकों में भ्रष्टाचार रोकने के लिए ओवरसाइट का एक स्थापित मेजर है जो दुनिया के कई देशों में लागू किया जाता है। भारत में 2015 से जैसा आपने बताया कि आदेश में में या बैंकों को जो सर्कुलर जारी किया गया था उसमें ये प्रावधान पहले से था। सरप्राइज इस ऑर्डर के पीछे एक सरप्राइज है कि कि ऑर्डर अभी आया है और इस तरह से आया है कि बैंकों के बोर्ड्स को इस पर फैसला लेने का अधिकार दिया गया है। इसके दो तीन और पहलू भी हैं जो समझना जरूरी। पहली चीज तो ये कि सारे कमर्शियल Banks पे, स्मॉल फाइनेंस Banks पे, रीजनल रूरल Banks पे, प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव Banks पे, कोऑपरेटिव Banks पे, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव Banks पे, यानी इंडिया का जो पूरा बैंकिंग यूनिवर्स है, केवल इसमें सरकारी बैंक ही शामिल नहीं, इसमें कोऑपरेटिव फाइनेंस बैंक, सारे बैंक शामिल हैं। कहीं ना कहीं आरबीआई को लग रहा है कि, और हम शिकायतें भी लगातार देखते रहे हैं कि बैंकों में, भारतीय बैंकों में फ्रॉड बड़े पैमाने पर बढ़ रहे हैं। हर साल में एक रिपोर्ट देखते हैं आरबीआई की तरफ से आती है बैंकों में धोखाधड़ी की। आरबीआई को कहीं ना कहीं लग रहा है कि जो पूरा ओवरसाइट का मैकेनिज्म है, जो पूरा का पूरा सतर्कता का तंत्र है, वो कहीं लड़खड़ाया हुआ है। इसलिए इस बार जो ऑर्डर दिया गया, इस ऑर्डर में बैंक के बोर्ड से कहा गया है कि वो डिसाइड करें, बोर्ड से ये कहा गया है कि वो डिसाइड करें कि वो किस कर्मचारी को और किस ऑपरेशन को सेंसिटिव मानते हैं, यानी कहीं कुछ है जो बैंक के बोर्ड को जानकारी में होना चाहिए। तो पहली चीज ये। दूसरी चीज ये कि इस ऑर्डर के तहत, तो ये ऑर्डर इतना इतना स्ट्रेट और, और सख्त है कि कर्मचारी इन 10 दिनों तक बैंक के नेटवर्क को भी एक्सेस नहीं कर सकेगा, यानी वो बिल्कुल बैंकिंग ऑपरेशन और सिस्टम से कट जाएगा। आ, इस प्रक्रिया के तहत शायद शायद रिजर्व बैंक ये सुनिश्चित करना चाहता है कि आ, इस अचानक व्यवस्था से अगर कहीं कुछ हो भी रहा होगा अंदर, क्योंकि बैंक बैंक से भ्रष्टाचार से जुड़े मामलों में बैंक कर्मचारियों के शामिल होने की बात लगातार आती रही। हमने इससे पहले नीरव मोदी वाले Scam में देखा और उससे पहले के भी Scam में देखा। तो शायद ये उस कंसिस्टेंसी को अगर कहीं कुछ है तो उसे ब्रेक कर दिया जाए और जाना जा सके। दूसरी और एक और चीज है जो मेरी बैंकिंग अधिकारियों से, बैंकिंग सतर्कता के लोगों से बात हो रही थी इस ऑर्डर के बाद, कि इससे बैंक के मैनेजमेंट को यह भी जानने का मौका मिलेगा कि जिस कर्मचारी को उन्होंने Surprise लीव पर भेजा उसके सिस्टम में हो क्या रहा था। था। जब वो नहीं होगा तभी ये जाना जा सकता है कि सिस्टम में क्या, और जब दूसरा व्यक्ति उसकी जगह काम करने आएगा तो ये बता पाएगा कि चीजें क्या होंगी। ये एक महत्वपूर्ण ओवरसाइट मैकेनिज्म है। देखना होगा कि कितने बैंक इसे लागू करते हैं और क्या बैंक ये बताते भी हैं कि उन्होंने कितने कर्मचारियों को इस ऑर्डर के तहत हर महीने, हर छह महीने, हर तीन महीने में छुट्टी पर भेजा है।
अच्छा अंशुमान जी, जब इस टॉपिक पे हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि इस पे आज बात किया जाएगा, तो आप बता रहे थे ना कि Scam 92 में केतना हर केतन मेहता ने भी इसको अच्छे से पोर्ट्रे किया है।
हाँ, वो आ, वो किस्सा केतन मेहता ने वो वास्तविक एक्चुअल घटना थी कि कैसे जो डेट ऑफिस था, जिस डेट ऑफिस के से पूरा स्कैम हर्षद मेहता के स्कैम का जो सेकंड लेवल था स्टॉक मार्केट से, जब वो डेट मार्केट में गया और जिन लोगों ने वो मूवी देखी होगी और उसने आ, जो गवर्नमेंट डेट की ट्रेडिंग थी उसमें आपको इंटरवीन करना शुरू किया, तो सम, समस्या कहां से आई थी? पहली बार तो स्कैम की सूचना तो एसबीआई की उस पर्ची से मिली थी जो डेट ऑफिस में जमा थी और जिसमें जितना डेट लिखा हुआ था वो डेट अवेलेबल नहीं नहीं था। तो अगर आप वो तो खैर एक कल्पना थी, उस कल्पना के तहत बनाया गया था, लेकिन बैंकिंग सिस्टम्स में में आ, का वित्तीय घोटालों से सीधा रिश्ता रहता है हमेशा, चाहे वो आप स्टॉक मार्केट में केतन पारेख का घोटाला देख लें, चाहे हर्षद मेहता का घोटाला देख लें, या अभी के सारे दे, देख लें, तो उस सिस्टम को नीरव मोदी का घोटाला देख लें, मेहुल चौकसी का घोटाला देख लें, विजय माल्या का घोटाला देख लें, सारे के सारे इंडिया के बड़े फाइनेंशियल स्कैम्स हमेशा बैंकों से होकर ही जाते हैं, क्योंकि बैंकों के पास ही इतना पैसा है कि जहां जैसे चाहे आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
उसे तोड़ने के लिए ये ऑर्डर महत्वपूर्ण है। इसका असर बैंकों में फ्रॉड कम करने में पर दिखाई देगा, ये हमें शायद साल भर बाद पता चलेगा जब फ्रॉड की रिपोर्ट या फ्रॉड की रिपोर्टिंग की की जानकारी आरबीआई देगा।
आ, अगली खबर पे बात करते हैं। Cairn Energy और इंडिया का जो लॉ सूट है उस पर केयर्न को जीत मिली है, केयर्न फ्रीज कर रहा है एसेट्स इंडिया के। अब <clears throat> उस पर अपडेट ये है, ईटी के हवाले से बात करें कि देखिए साहब, इंडिया इस समय ऐसी पोजीशन पे है जिसको जब उसको इन्वेस्टमेंट फॉरेन इन्वेस्टमेंट को ल्योर करना है कि ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट इंडिया में आए, लेकिन उसी समय एक बड़ी ऑयल कंपनी दुनिया के अलग अलग हिस्सों में केस पे केस फेंके जा रही है कि साहब आपकी हम प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे, ये प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे, वो प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे। तो लीगली साउंड सेटलमेंट किया जा रहा है। ये बात उस प्रेस नोट से भी थोड़ी क्लियर हुई थी जो प्रेस नोट हमने बृहस्पतिवार के kharcha pani में पढ़ा था अंशुमान जी। फाइनेंस मिनिस्टर ने जब कहा था कि यार ये सब चीजें हो रही हैं और हम मिल मिल भी रहे हैं के सी के के सीईओ और तमाम अधिकारियों से, एक वहां पर थोड़ा हिंट मिलता है, एक तरफ वो कहते हैं कि हम केस लड़ रहे हैं, एक तरफ कहें कि हम मिल भी रहे हैं। तो डिस्प्यूट का सेटलमेंट किया जा रहा है और बजट का अमेंडमेंट करने की कोशिश है। अंशुमान जी, कैसे देखा जाए इसको?
सिद्धांत, वो सवाल का जवाब अभी भी नहीं हमें मिला। सरकार ने उसके बाद भी किसी बयान में स्पष्ट नहीं किया कि वो जब Cairn Energy से पैरेलली बात कर रही थी आ, आ, इस पूरे मामले को सेटल करने के लिए, जो आर्बिट्रेशन का अवार्ड Cairn Energy पर के ने आ, के पक्ष में आया था, जो कि पुराने आज से, से सात आठ साल पहले जो शेयर ट्रांसफर हुए थे, दस साल पहले जो शेयर ट्रांसफर हुए थे, उससे जुड़ा हुआ मामला मामला था। आ, तब Cairn Energy ने आ, वहां से पेरिस हाई कोर्ट से ऐसा ऑर्डर कैसे हासिल कर लिया। पर जो हम सुन रहे हैं और जो चर्चा हमें पता चल रही है उसमें दो ऑप्शंस पर विचार किया जा रहा है। पहली चीज तो ये कि आ, आ, सरकार ये नहीं चाहती कि इस तरीके के आर्बिट्रेशन अवार्ड और जगह भी पेंडिंग है वो लगातार बढ़ते चले जाएं और दुनिया भर में कंपनियां भारत सरकार को नोटिस देकर वहां की संपत्तियां और एसेट कब्जा करने लगे, क्योंकि इससे एक खराब छवि बनती है और व्यवस्था और साख पर असर पड़ता है। इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन निकाला जाए। दूसरी चीज है कि भारत चूंकि आर्बिट्रेशन अवार्ड का दुनिया में सिग्नेटरी है, भारत ने उस इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट का को अपना को अपने आप को पार्ट बनाया है, तो दुविधा यह है कि उसे ना लागू करना या ना मानने का कोई रास्ता नहीं है, है क्योंकि आप जब एक अंतर्राष्ट्रीय संधि का हिस्सा होते हैं और उसी संधि का फायदा लेकर कंपनियां वहां जाती हैं और आर्बिट्रेशन का क्लेम करती हैं, तो सरकार के लिए मानना मानना अनिवार्य हो जाता है। नहीं, और अगर ऐसा नहीं होता तो सरकार अभी तक इस मुकदमे को लड़के खत्म भी कर चुकी होती। दूसरी बिंदु ये। तीसरा बिंदु ये कि आ, ऐसी क्या व्यवस्था बनाई जाए टैक्स सिस्टम में कि ये मामले खत्म हो हो सकें, इस पर विचार किया जा रहा है। सरकार ने भी स्पष्ट नहीं किया कि क्या क्या करेंगे, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं सिद्धांत वो ये है कि एक म्यूचुअली एग्रीड settlement डिस्कस किया जा सकता है आर्बिट्रेशन व्यवस्था के तहत भी। आर्बिट्रेशन का फैसला आया दो पक्षों के बीच में, इसमें एक पक्ष के, के पक्ष में फैसला है, लेकिन उसके बाद भी अगर दोनों पक्ष चाहें तो मिलकर आउट ऑफ कोर्ट settlement कर सकते हैं, इसकी व्यवस्था मौजूद है, इसकी व्यवस्था वहां भी मौजूद है। और जिस इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के तहत आते हैं, यहाँ एक और इंपॉर्टेंट पेंच है कि ये निवेश जो भारत में हुए थे, ये निवेश हुए थे बायलैटरल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एग्रीमेंट के जरिए, जिनको हम बीपा बोलते हैं बोलते हैं, या जो कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट होते हैं जिनको सीका बोलते हैं। ये दो देशों के बीच होने वाले समझौते होते हैं जिनके तहत किसी देश से आने वाले निवेश को वरीयता के आधार पर भारत में मेजबानी उसकी की जाती, उसको सुविधाएं दी जाती, उसको बुलाया जाता है। ये वो निवेश थे। तो उन संधियों में भी विवाद निस्तारण की व्यवस्था उपलब्ध है। डिस्प्यूट settlement के मैकेनिज्म उन संधियों में भी बने हुए हैं। जो सूत जो संकेत मिल रहे हैं कि सरकार Cairn Energy के इस मामले को निपटाने के लिए उन दोनों का इस्तेमाल कर सकती है। आर्बिट्रेशन अवार्ड के और आर्बिट्रेशन नियम के तहत समझौते की संभावना देखी जाएगी और बीपा और सीका के तहत या जो बायलैटरल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एग्रीमेंट है उनके तहत भी इसको देखा जाएगा, लेकिन इसे एमिकेबली सेटल करने की कोशिश की जाएगी, ऐसा संकेत मिल रहा है।
अगली खबर कोल माइंस के प्राइवेटाइजेशन से जुड़ा हुआ, जुड़ी हुई खबर है। कोयला खदानों के प्राइवेटाइजेशन किया जाना था और खबर है कि सड़सठ माइंस में से अड़तालीस माइंस का, का कोई बिड ही नहीं आया और यानी 19 माइंस के लिए प्राइवेटाइजेशन के लिए बिड आया, प्राइवेट कंपनियों के लिए बिड किया और 19 में से आठ ऐसे आठ ऐसी माइंस हैं, आठ ही हैं जिनके लिए एक से ज्यादा बिड आए, बाकी 11 के लिए सिंगल बिड ही आए। क्या प्राइवेटाइजेशन, माइनिंग का प्राइवेटाइजेशन, अंशुमान जी, कोल माइंस का प्राइवेटाइजेशन, ये पूरी व्यवस्था ध्वस्त हो रही है, कंपनियां इंटरेस्ट नहीं दिखा रही हैं?
सिद्धांत, ये बड़ी खबर है और ये महत्वपूर्ण सूचना है जो हमें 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 इसको गहराई से समझना होगा। आप उस समय तक हम kharcha pani नहीं करते थे। मुझे याद आता है कि जब ये कोल माइंस के प्राइवेटाइजेशन का फैसला दो साल पहले हुआ था, उस समय आ, किसी और प्लेटफॉर्म पर चर्चा में मैंने कहा था कि अगले एक साल के अंदर ये पता चलेगा कि भारत की कोल माइंस लोग खरीदने में इंटरेस्टेड हैं भी कि नहीं है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में में कोयले की कीमतें गिर रही हैं, भारत में इकोनॉमिक ग्रोथ डाउन स्लाइड में चल रही है, तब तक कोविड नहीं आया था था ऐसी परिस्थिति में कोल माइंस को बिड करने के लिए कौन आए, आएगा? यह भारत का सबसे बड़ा रिफॉर्म था कोल सेक्टर में, एनर्जी सेक्टर में। पहली बार भारत ने कोल सेक्टर को गवर्नमेंट कंट्रोल से निकालकर प्राइवेटाइजेशन की तरफ भेजा था और एक कहा था कि कंपनियां आकर, पहले से पहले जो कोल माइनिंग में प्राइवेटाइजेशन था वो कैप्टिव माइंस के लिए था। यदि आप बिजली बनाना चाहते हैं, स्टील बनाना चाहते हैं तो माइंस ले सकते थे। यहां से उस मोनोपोली को तोड़ने की कोशिश शुरू की गई थी, जहां से ये बड़ा रिफॉर्म हुआ था। सत्तर फीसदी माइंस के लिए कोई बिड नहीं आई, यानी भारत भारत सरकार ने जितनी माइंस लोगों को बेचने के लिए रखी उनमें से सत्तर फीसदी माइंस को, को खरीदने वाले लोग नहीं मिले मिले। आ, इसमें इस आ, इसमें बहुत सारे इंसेंटिव भी दिए थे सरकार ने, यहां तक कि कोयले के एंड यूज का की शर्त भी हटा ली गई थी। यानी यहां तक सुविधा थी कि आप कोल निकालकर सीधे विदेश में बेच भी सकते हैं, नेट एक्सपोर्टर हो सकते हैं। यानी अगर आप एक कंपनी हैं और आप भारत में कोल माइन खरीद रहे हैं तो इसकी कोई जरूरी नहीं था कि आप कोई कोल माइन से भारत में बिजली, स्टील या बाकी चीजें बनाएं, आप सीधे उसे खोदकर दुनिया के देश में भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद भी भारत के कोल प्राइवेटाइजेशन में बहुत ही चुनिंदा दो तीन चार कंपनियों का, पांच कंपनियों का आ, का इंटरेस्ट दिखाई पड़ा है केवल, जो जो सूचना आ रही है। बाकी ज्यादातर कंपनियों ने कोल माइनिंग के प्राइवेटाइजेशन में और इन और इसमें इंटरेस्ट नहीं लिया। और जैसा आपने बताया कि जिनमें आया उनमें भी केवल एक कंपनी थी, तो कोई कंपटीशन नहीं है। सरकार को फाइनली उसी कंपनी को अलॉट करना होगा। तो कोल माइनिंग के प्राइवेटाइजेशन से दो लक्ष्य तय किए गए थे और दोनों लक्ष्य लड़खड़ाते और ढहते दिख रहे हैं। पहला लक्ष्य यह था कि भारत के कोल सेक्टर को सरकारी नियंत्रण से, कोल इंडिया के नियंत्रण से निकाला जाए। कोल इंडिया बेहमोत है, भीम का कंपनी कंपनी है, दुनिया की सबसे बड़ी कोयला कंपनियों में से एक। वहां से निकालकर इसे एफिशिएंट बनाया जाए, भारत में कोयले का उत्पादन बढ़ाया जाए, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इसमें ला, लाया जाए और उसके जरिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया जाए। एक पर्पज ये था, एक बड़ा रिफॉर्म का पर्पज था। दूसरा यह था कि कोल माइंस के प्राइवेटाइजेशन से सरकार को रेवेन्यू मिले, सरकार को को पैसा मिलना शुरू हो, जिस जो कि जो एसेट प्राइवेटाइजेशन का था। इन दोनों पर्पज में फिलहाल कोई आ, बहुत बड़ी सफलता हमें मिलती नहीं दिख रही है। फाइनेंशियल बिड्स इसके बाद आ, आ, आएंगी। आठ माइंस के को एक, जिनको एक बिड मिली है, ऑक्शन की गाइडलाइंस के हिसाब से भी इनकी फाइनेंशियल बिड आएंगी। उसके बाद हमें पता चलेगा कि अलॉटमेंट का प्रोसेस क्या है। पर फिलहाल ये निराशाजनक है कि आ, कोल माइंस के प्राइवेटाइजेशन का पूरा का पूरा प्रोसेस एक ऐसे गलत समय पर आया। टाइमिंग बहुत खराब थी। टाइमिंग का इशू रिफॉर्म के साथ सबसे बड़ा इशू होता है। जब मंदी में है, जब बिजली की डिमांड नहीं है, ओवर कैपेसिटीज हैं, भारत में कंपनियां बिजली की की मौजूद हैं, दुनिया में कोयले की डिमांड के बाकी एक्सपोर्टर हैं, तो डिमांड का इशू था। तो आ, मेरे हिसाब से जो सूचना उस हिसाब से अडानी, हिंडाल्को, वेदांता आ, तीन आ, ये प्रमुख हैं। इसके अलावा जिन्होंने इसमें बिड दी है और आ, जो अभी तक की सूचना है कोई फॉरेन कंपनी नहीं आई। किसी विदेशी कंपनी ने ने किसी विदेशी कंपनी ने भारत के कोल माइनिंग प्राइवेटाइजेशन में अभी तक बिड नहीं की है। ये इस कोल माइनिंग प्राइवेटाइजेशन का रिपोर्ट कार्ड है।
और आज से Kharcha-Pani की आखिरी खबर, खरीफ की फसल में गिरावट आई है, उसकी बुआई में गिरावट आई है, खरीफ की बुआई में। क्यों? क्योंकि monsoon डिले हो गया है। All India crop situations report के मुताबिक, जिसको कई अखबारों ने कोट किया है, ये डिप जो है वो लगभग लगभग दस परसेंट तक का डिप है। Monsoon अंशुमान जी काफी डिले चल रहा है और ये डिप है, कैसे देखा जाए इस पूरे समीकरण को?
ये चिंताजनक खबर है। <clears throat> monsoon का लेट होना और खासतौर से उन क्षेत्रों में लेट होना जिन क्षेत्रों में में खरीफ की बुवाई के लिए आ, के लिए बरसात की जरूरत होती है, दस परसेंट की गिरावट सोइंग में, प्रोडक्शन में ये ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि जब बुवाई ही कम है तो आउटपुट में गिरावट, ये ये एक चिंताजनक है। इसके कई सारे सारे अर्थ हम निकाल सकते हैं। जो आंकड़ा हमारे पास आ, सरकार से मिल रहा है जो क्रॉप क्रॉप सिचुएशन की रिपोर्ट का, उस आंकड़े में दो तीन दो तीन और चिंताजनक बातें वो चार्ट में खोल लेता हूं। अक्रॉस द बोर्ड जितनी मेजर क्रॉप्स हैं खरीफ की, खरीफ भारत में बास्केट के हिसाब से सबसे बड़ी क्रॉप बास्केट रखता है। इसमें चावल है, इसमें दालें हैं, इसमें बहुत तरीके के तिलहन हैं, इसमें मोटे अनाज हैं, हैं। जितनी भी मेजर क्रॉप्स हैं सिद्धांत, उन सब में की सोइंग में गिरावट आई है। जैसे राइस को ही को ही ले लें तो राइ, रा, राइस में बड़े पैमाने पर गिरावट आई है। अच्छा, महत्वपूर्ण चीज ये है कि जिन चीजों में गिरावट की, की सोइंग में गिरावट आई है, जिनकी उपज कम होने का खतरा है, वो सारी की सारी चीजें महंगाई प्रोन है।
हम्म।
यानी अगर बाजार इस आंकड़े को करीब से पढ़ने की कोशिश करेगा, फॉरवर्ड मार्केट इसको करीब से पढ़ने की कोशिश करेगा, जो जो ट्रेड है वो उसको करीब से पढ़ने की कोशिश करेगा, तो वो ये मानेगा कि अगले साल खरीफ, इस साल खरीफ की की, की पैदावार कई सारे मामलों में में कई सारे क्षेत्र फसलों के मामले में पिछले साल से कम हो सकती है। जो एग्जैक्ट डेटा है वो ये कि लगभग चार सौ निन्यानवे पॉइंट एट सेवन लाख हेक्टेयर की सोइंग हुई है, नौ जुलाई तक का आंकड़ा है। पिछले साल इसी समय तक की सोइंग करीब पांच सौ अट्ठावन दशमलव ग्यारह लाख हेक्टेयर की थी, तो एग्जैक्टली ये दस दशमलव चार परसेंट की की गिरावट है। जो प्रमुख फसलें हैं जिनमें गिरावट आई है, ये समझना इसलिए जरूरी कि हमारे kharcha paani से जुड़ा हुआ, अभी हम दालों की महंगाई झेल रहे हैं, तिलहन की महंगाई हम अभी भी झेल रहे हैं, आ, आ, मूंग, उड़द, आ, कई सारी प्रमुख दालें, कई सारी प्रमुख तिल, तिलहन जिनकी की सोइंग में कमी कमी आई है, मोटे अनाजों की सोइंग में कमी आई। सरकार के लिए चिंता की बात है और सरकार को को अब महंगाई से और खासतौर से खाद्य उत्पादों की महंगाई उपभोक्ताओं की दृष्टि से देखने पर काफी काफी सतर्कता के साथ काम करना पड़ेगा। अगर सरकारी सरकार समझदारी दिखाए सिद्धांत, तो उसे बाकी जो जो चीजें आज से छह महीने बाद की जाने वाली हैं, यानी इंपोर्ट की व्यवस्था, बाजार में कीमतों को को बेहतर करने की व्यवस्था, रोकने की व्यवस्था, वो अभी से कर लेनी चाहिए। चलते चलते ये भी याद दिलाना जरूरी है कि शायद सरकार के पास ये आंकड़ा पहुंच गया था, इसीलिए हमने आ, उस कृषि कानून के एक बड़े प्रावधान को सरकेवल खड़ा हुआ था होता हुआ देखा, जिसमें कि सरकार ने वापस, हमने डिस्कस भी किया था कि सरकार ने दालों पर वापस स्टॉक्स लिमिट लगा लगा दी है।
जी।
तो कृषि के क्षेत्र से ये आने वाली ये खबर किसानों की दृष्टि से थोड़ी अच्छी है कि उनको शायद फसल की बेहतर कीमत मिले मिले अगर आ, बाजार तक पहुंच पाए वो। पर उपभोक्ताओं के लिहाज से, महंगाई के लिहाज से और अर्थव्यवस्था के लिहाज से खरीफ की सोइंग करीब करीब दस परसेंट गिरना गिरना चुनौतीपूर्ण है। हाँ, लेट सोइंग की उम्मीद होती है खरीफ में। अब यह हमें देखना होगा कि रेन शुरू होने के बाद लेट सोइंग में कितना घाटा सोइंग का या उपज का, का की उसकी भरपाई हो पाती है।
और ये था हमारा आज का Kharcha-Pani. आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अपना ख्याल रखिएगा, सवाल पूछते रहिएगा, The Lallantop देखते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।